बाप के मरने के पाद बेटे ने मा को पुराने गर में शोर कर आ गया खुद साल में एक चकर लगा लेता था एक दिन पुराने गर से उसे काल आई कि आपकी वालदा की तब्यद बहुत खराब है बेटा गया देखा वालदा की तब्यत वाकई में बहुत खराब थी वो मोत के करीब थी बेटे ने पुशा मा मैं तेरे लिए क्या कर सकता हूँ मा बोली बेटा इस पुराने घर में पंखे नहीं है तुम यहां पंखे लगा दो बेटा हेरान और परिशान होके बोला मा अपने इतनी उमर यहां गुशार दी अब मोत के करीब आपने यह फरमाश की मा बोली बेटा मैंने तो अपनी जिन्दगी गुशार ली पर एक डर है कि कल को जब तेरे बचे तुझे यहां शोर कर चले जाएंगे तो तुघर मी बरदाश नहीं कर पाएगा मेरे लाल बेटे ने जब यह पास तुनी तो बेटे के पेरों तले जमी निकल गई वो अपने आपको आज तक माफ नहीं कर पाया दोस्तों मा तब रोती है जब बेटा खाना नहीं खाता और मा आज भी रोती है, जब बेटा खाना नहीं देता, एक मा से दस बेटे पल जाते हैं, मगर दस बेटों से एक मा नहीं पली जाती, वा जी वा, कुछ याद कर, जब तु बज़पन में अपने आपका वजन नहीं उठा पाता था, और चलते चलते गिर जाता था, तो तब तुम्हारी मा तुम्हें संबाज दे थी, तुम्हें चलना सिखाती थी, और हाँ, जब ठंड में रात को 3-4 बज़े बिश्तर पर पिशाप करते थे, तो वो तुम्हारी मा अपनी गेरी नींद को शोर कर, तुम्हें आराम की नींद सुला देती थी, और अगर आज तुम बड़े हो गए हो तो मापर चिला रहे हो उसको बोज समझ रहे शरम नहीं आती ये सब करते हुए अपनी मा के साथ अगर वो चाती तो तुम्हारा बचबन में ही गला दबा सकती थी पर वो मा है मा के लिए उसका बचा उसकी जाम से भी ज्यादा प्यारा होता है खुद को चा अंवार होती है ना तो परिष्टों को भी रोना आ जाता है अग्र आज इस वीडियो के बाद भी तुम्हारी आखें नहीं खुली तो समझ जाना कि तुम्हें एक जिंदा लाश हो और अगर तुम्हें मा के प्यार का इसस हो गया है तो इस वीडियो को ज़ादा से क्या पता आपके एक शेयर करने पर किसी और के अंदर भी मा के प्यार का इसास हो जाएगा मा के प्यार का इसास हो जाएगा